कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Baat Apne Desh Ki। बस इसमें देश में तमाम तरह के मुद्दे चल रहे हैं और लगातार राजनीतिक चर्चाओं का दौर जारी है। कहीं विधान सभा चुनाव की जो परिणाम रहा उस पर चर्चा हुई, उसके बाद राज्यसभा के जो चुनाव हुए उसकी यहाँ पर चर्चा चल रही है। तो अभी हाल में ही उपचुनाव की बात हुई है, जो उत्तर प्रदेश में दो जगह पर उपचुनाव थे उसकी चर्चा चल रही है। अब यहाँ पर जो चर्चा है वो ज्ञानवापी से शुरू होकर अब एक नया चर्चा का दौर शुरू हो गया है। और चर्चा की शुरुआत अगर हम बात करें तो चर्चा की शुरुआत हुई है एक चर्चा के समय से ही, चर्चा समय से ही, यानी एक डिबेट थी और एक डिबेट के समय ही बीजेपी प्रवक्ता नुपुर शर्मा द्वारा एक बयान दिया गया। उस बयान के बाद जो हुआ वो सब आपके सामने है। कानपुर में उपद्रव हुआ, पत्थरबाजी हुई और पत्थरबाजी होने के बाद लगातार अब प्रशासन द्वारा कार्रवाई की जा रही है, जिसमें 50 से ज़्यादा लोग गिरफ्तार भी हुए हैं और पोस्टर भी लगाया जा रहा है। लगातार गिरफ्तारी का जो दौर है वो जारी है। और साथ ही साथ जब इस मामले का जो असर है वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पड़ने लगा, जब कुवैत, कतर, ईरान जैसे देशों ने अपनी जो है नाराजगी जताई, उसके बाद यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी द्वारा बड़ा कदम उठाते हुए नुपुर शर्मा और नवीन जिंदल को यहाँ पर छः साल के लिए पार्टी से निष्कासित कर दिया गया और कहा गया जो आपने धार्मिक टिप्पणी की है वह असहनीय है और जिससे देश के सामाजिक सौहार्द पर असर पड़ेगा और आपको छः साल के लिए हटाया जा रहा है। और ये फैसला टिप्पणी के बाद, उपद्रव के बाद लिया गया। मेरा मानना था अगर वास्तव में ये आप इस चीज़ को देख रहे थे कि टिप्पणी खराब है और किसी भी धर्म के पैगंबर या इष्ट पर इस तरह की टिप्पणी अगर होती है तो यहाँ पर कार्रवाई होनी चाहिए। और अगर एक कार्रवाई हो जाती तो शायद ये जो कानपुर में पत्थरबाजी ना होती और जो एक उपद्रव, बड़ा उपद्रव कानपुर में हुआ जिसमें कई लोग चोटिल भी हुए हैं, और साथ ही साथ इस उपद्रव का और इस मामले का जो अगर हम नज़र बनाएं तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी हुई है और लगातार कई जो मुस्लिम देश हैं उन्होंने इस पर अपनी प्रतिक्रिया जारी की है और भारतीय राजदूतों को बुलाकर नाराजगी जताई है। हालांकि भारत सरकार द्वारा उनको कहा गया कि देश में इस तरह की कोई भी जो टिप्पणी होती है वह असहनीय है और हम सामाजिक सौहार्द को बनाए हुए हैं, देश में सबको लेके चलते हैं, हमारे देश में संविधान के मुताबिक सभी धर्म एक हैं और सभी धर्मों को यहाँ पर संवैधानिक अधिकार प्राप्त है। यहाँ पर कोई अगर इस तरह की टिप्पणी करेगा तो उसके खिलाफ हम कार्रवाई कर रहे हैं और कार्रवाई हमने की है।
पर सबसे बड़ी बात इस मामले में निकल के आती है कि जब ये टिप्पणी हुई उसके बाद उपद्रव हुआ तो केवल कानपुर में क्यों हुआ, जबकि देश के तमाम राज्य ऐसे हैं जहां पर मुस्लिम बहुसंख्यक है और हिंदू अल्पसंख्यक है, वहां पर एक उपद्रव क्यों नहीं हुआ? क्या वहां पर मुसलमान नहीं रहते हैं? और अगर देश के पचहत्तर, उत्तर प्रदेश के पचहत्तर जिलों की हम बात करें तो उत्तर के पचहत्तर जिलों में केवल कानपुर ही क्यों, बाकी चौहत्तर जिले में मुसलमान, मुसलमान रहते हैं, वहां पर यह बवाल क्यों नहीं हुआ? तो यहाँ पर जो सूत्र बताते, सूत्र ये बताते हैं कि कानपुर के जिस एरिया में ये बवाल हुआ, उपद्रव हुआ, वहां पर शत्रु संपत्ति जो मामला चलते हैं उसके तहत अतिक्रमण जो लोग कर रहे हैं उन पर कार्रवाई हो रही थी और कार्रवाई के चलते वो लगातार वो लोग कह रहे थे कि ये सरकार हमारे से गलत कर रही है, जबकि अतिक्रमण अभियान पूरे उत्तर प्रदेश में चल रहा है, यहाँ पर कोई भी अलग नहीं है। जो भी अवैध रूप से अतिक्रमण किए हुए, शत्रु संपत्ति अतिक्रमण किए हुए हैं, उसके खिलाफ लगातार कार्रवाई चल रही है। उसमें बड़े-बड़े नेता भी शामिल थे और उनके खिलाफ कार्रवाई हुई है, बड़े-बड़े उद्योगपति भी उनके खिलाफ तो कार्रवाई हुई है। तो यहाँ पर यह कहा गया कि जो शत्रु संपत्ति एरिया था, जहाँ पर शत्रु संपत्ति अतिक्रमण किया हुआ था, अवैध अतिक्रमण था, वहां पर कार्रवाई हो रही थी। उस कार्रवाई के चलते उन लोगों के अंदर एक प्रकार से एक नाराजगी थी, वही नाराजगी जुमे की नमाज के बाद इस जो मामले को लेकर आधार बनाकर सामने आई। तो ये जो जो उपद्रव हुआ है, उपद्रव केवल और केवल यहाँ पर नुपुर शर्मा वाली बात नहीं है, क्योंकि नुपुर शर्मा वाली बात थी तो ये उपद्रव केवल कानपुर में क्यों हुआ? क्या केवल कानपुर में मुसलमान रहते हैं? क्या पूरे देश में मुसलमान नहीं रहते? या उत्तर प्रदेश के चौहत्तर जिलों में मुसलमान नहीं रहते? केवल कानपुर में क्यों हुआ? और कहा जा रहा सूत्रों के मुताबिक कि कानपुर में चूंकि जिस एरिया में बवाल हुआ है वहां पर मैंने आपको बताया कि वहां पर अतिक्रमण के खिलाफ लगातार कार्रवाई हो रही थी, उसी कार्रवाई के चलते नुपुर शर्मा वाली टिप्पणी को आधार बना के इस तरह का उपद्रव किया गया। हालांकि नुपुर शर्मा ने टिप्पणी की वो तो असहनीय है और इस तरह की टिप्पणी किसी भी पैगंबर या किसी के इष्ट देव या किसी के देवता के ऊपर, किसी धर्म के जिसको वो मानते हैं उनके खिलाफ नहीं होनी चाहिए। और, और हमारे भारत देश में जहाँ पर धार्मिक आज़ादी है वहाँ पर इस तरह की जो टिप्पणियाँ करना ये अपने आप में एक अपराध है। पर यह अपराध केवल और केवल नुपुर शर्मा ने किया है ऐसा भी नहीं है। ये अपराध की परंपरा बहुत पुरानी चली आ रही है, कई लोग उसमें नामित भी हुए और लगातार इस तरह की जो बयानबाजी होती रहती है। हालांकि बयानबाजी कुछ कुछ बहुत खराब होती है, कुछ ऐसी होती है जिन पर हम कुछ नहीं कहते हैं, और कई तरह के ऐसे बयान आते रहते हैं जो आप समय समय पर डिबेट के माध्यम से और टीवी के माध्यम से देखते रहते हैं। और कई तमाम तरह के ऐसे वायरल पोस्ट भी होते रहते हैं, फोटो भी पोस्ट होती रहती है जिन पर बड़ा खराब आता है और वो बात भी इष्ट के रूप में कही जाती है, चाहे वो हिंदू धर्म की इष्ट की बात हो, चाहे मुस्लिम धर्म की इष्ट की बात हो। पर यहाँ पर चूंकि डिबेट में सबके सामने बोला गया था इसलिए इस मामले को उठाया गया।
मेरा मानना है कि देश में लगातार धार्मिक टिप्पणियां हो रही है, वो क्यों हो रही हैं? भाई आपका धर्म है, आप अपने धर्म की इज्जत करते हैं, साथ ही साथ आपको दूसरे धर्म की भी इज्जत करनी है। और हम लगातार देख रहे हैं देश में एक दूसरे के धर्म पर टिप्पणी हो रही है। क्यों टिप्पणी हो रही है भाई? सामाजिक सौहार्द को क्यों खराब कर रहे हैं आप? कोई भी डिबेट चर्चा होती है तो चर्चा का केवल एक मुद्दा होता है, एक उद्देश्य होता है कि कुछ परिणाम सामने निकल के आए और कुछ सकारात्मक चीज सामने आए। पर अगर डिबेट में और चर्चा में इस तरह की बातें होंगी और वहाँ पर अपशब्द कहे जाएंगे, गाली गलौज कही जाएगी, अश्लील बातें कही जाएंगी, धार्मिक टिप्पणियाँ कही जाएंगी, तो उसका केवल और केवल एक ही नतीजा निकलेगा, और वो नतीजा निकलेगा उपद्रव। हालांकि अंतर तमाम में है, कुछ लोग हिंसा बोलते हैं, कुछ दंगा बोलते हैं, उपद्रव बोलते हैं, पर यह हिंसा, दंगा, उपद्रव तीनों शब्द की अलग अलग व्याख्या है। कोई कहने को सब कुछ कह सकता है, कोई कहने को उपद्रव को हिंसा बोलेगा और हिंसा को दंगा बोलेगा, पर तीनों अलग हैं। हिंसा कुछ है, उपद्रव कुछ है और दंगा कुछ है। बोलने को कुछ भी बोलिए आप। और साथ ही साथ इस पर एक महत्वपूर्ण चर्चा का विषय यह है कि हमको यहाँ पर कुछ कानून बनाने पड़ेंगे। हालांकि आईपीसी के तहत दो सौ पंचानवे ए के तहत इस पर कानून है और तीन साल तक की सजा भी है और साथ ही साथ जुर्माना भी है। पर इसके अलावा भी हम देखते हैं लगातार इस तरह की टिप्पणियां होती रहती हैं। तो निश्चित रूप से यह होना क्या चाहिए? यह होना ही चाहिए कि एक कठोर कानून बने कि अगर आप किसी भी धर्म विशेष पर कोई टिप्पणी करते हैं तो आपके खिलाफ खास कार्रवाई की जाएगी और उस कार उस कार्रवाई के तहत वो आपकी कार्रवाई जमानती नहीं होगी, यानी आपको तुरंत जमानत भी नहीं मिलनी चाहिए। हालांकि इसके पहले भी IT act के तहत छियासठ ए की जो धारा होती है, इसके तहत तमाम तरह के जो अगर कोई टिप्पणी करता था, कोई वायरल पोस्ट लगाता था, कोई खराब चीज़ लिखता था, अब अब संवैधानिक लगता था, धार्मिक धार्मिक भावनाओं पर कोई प्रहार करता था, उसके तहत कार्रवाई होती थी। हालांकि 2015 में सुप्रीम कोर्ट ने इस पर आदेश दिया, उसके बाद इस मामले कहा गया कि इसके तहत तुरंत गिरफ्तारी नहीं होगी, पर उसके बावजूद लगातार छियासठ ए में कार्रवाई होती है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट का आदेश है इस पर कि यहाँ पर गिरफ्तारी नहीं होनी चाहिए, पर चूंकि अभिव्यक्ति के अधिकार के तहत लोग लिखते हैं और इस कार्रवाई का केवल बांध दिया जाता है, उसके बाद अन्य धाराओं के चलते मानहानि की धारा, धार्मिक धारा और इसके चलते यहाँ पर कार्रवाई होती है। भले ही छियासठ ए के तहत कार्रवाई ना हो, पर अन्य किन्हीं धाराओं में कार्रवाई हो जाती है, उस धारा को अलग कर दिया जाता है। भाई सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, सर्वोत्तम उच्चतम न्यायालय का आदेश है, तो उसको आप मना भी नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर कार्रवाई अलग अलग धाराओं के तहत कर दी जाती है। पर जो दो सौ पंचानवे ये है, उसमें जो चूंकि वहाँ पर जमानती है और वहाँ पर तीन साल की सज़ा है और तीन साल की सज़ा साथ साथ कुछ अगर सज़ा नहीं होती तो जुर्माना होता है, पर मेरे ख्याल से नाकाफ़ी है। धार्मिक मामलों में अगर कोई टिप्पणी होती है तो वहाँ पर एक कोई कठोर कानून बनना चाहिए, या अगर नहीं बनना है तो कम से संशोधन होना चाहिए, जिससे आने वाले समय में इस तरह की टिप्पणियाँ ना हों। टिप्पणियाँ होगी, उपद्रव होगा, बवाल होगा, और जो देश इस समय विकास की रथ पर अग्रसर है उस देश के कुछ ना कुछ उसमें विराम जरूर लगेगा। क्योंकि जो एक अंतर्राष्ट्रीय छवि है बड़ी मुश्किल से बनती है। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार अपनी व्यापक रणनीति के तहत देश विदेश में जाते हैं, यात्रा करते हैं, एक एक उनका पूरा एजेंडा होता है। एजेंडे के माध्यम से पूरे विश्व में भारत की एक बेहतर छवि को स्थापित करने का प्रयास करते हैं और प्रयास के माध्यम से देखते हैं कि कौन-कौन सा देश हमारे सपोर्ट में है, कौन सा देश हमारे सपोर्ट में नहीं है। अभी आपने देखा कोरोना के समय भी तमाम देशों को राहत सामग्री दी गई, तमाम देशों को वैक्सीन दी गई, तमाम देशों को मेडिकल किट प्रोवाइड कराई गई, उपलब्ध कराई गई, भेजी गई। यानी हमारे देश को भी लाभ पहुंचाया गया, साथ ही साथ जो हमारे देश में वैक्सीन बनी उनको भी तमाम देशों को भेजा गया। पर सबसे बड़ी बात यह है कि जब इस तरह की घटना होती है, टिप्पणियां होती है और जब उस पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उस टिप्पणी का असर होता है तो यहाँ पर कुछ ना कुछ नुकसान जरूर होता है। और वो नुकसान आपने देखा कि कई देशों के राजदूतों को, कई देशों में जो भारतीय राजदूत उनको बुलाया गया था और नाराजगी जताई गई। ये नहीं होना चाहिए। कार्रवाई कुछ भी हो, धार्मिक टिप्पणी चाहे हिंदू करे चाहे मुस्लिम करे, धर्म उनका भी है, धर्म आपका भी है। इस तरह का आप धार्मिक टिप्पणी करेंगे तो आपकी मर्यादा होना चाहिए कि किस कर रहा है, किसके तहत कर रहा है, किसको टारगेट कर रहा है, किसके लिए कह रहा है। और, और जब आप अपनी जबान पर लहजा नहीं रखते, मर्यादा नहीं रखते, तो निश्चित रूप से इस तरह की टिप्पणी होती है। हालांकि टिप्पणी स्वाभाविक नहीं आती है। जब कोई मामला होता है, जब मामले के तहत जब आपको भी उकसाया जाता है और सामने वाला भी जब अनाप शनाप बातें करता है तो आप भी अपना आपा खो बैठते हैं और इस तरह की टिप्पणी वो अनजाने बस हो जाती है। इसको कोई आप ऐसा नहीं कहेंगे कि जानबूझ के एक, एक स्क्रिप्ट के तहत ये कहा गया, ये स्क्रिप्ट के तहत नहीं कहा गया है, बल्कि इस तरह जब आदमी उकसाता है, इस तरह की बातें हो जाती है और जब आपके ही धार्मिक भावना को भी कोई आहत करता है तो गुस्से में और प्रतिक्रिया में आप इस तरह के बड़े बयान दे जाते हैं और वो बड़े बयान आप अपनी मर्यादा भूल जाते हो, ऐसे बयान दे जाते हैं जिसका सीधा सीधा हमारी सामाजिक सौहार्द पर प्रभाव पड़ता है। हालांकि कोई बयान की अपनी एक व्यवस्था है, रूपरेखा है और अपनी एक सीमा है कि आपको बयान किस तरह के देने हैं। पर जिस तरह मैंने अब आपको बताया कि यहाँ पर जो कानपुर में उपद्रव हुआ उसकी पटकथा, ये बयान तो था ही, पर उसकी पटकथा और कुछ और भी थी। इसको केवल नुपुर शर्मा के बयान से नहीं जोड़ सकते हैं। यहाँ पर अगर नुपुर शर्मा के बयान को लेके बयानबाजी होती या उपद्रव होता तो कानपुर सहित तमाम पूरे प्रदेश में, पूरे देश में हो सकता था, पर और कहीं नहीं हुआ, केवल कानपुर में हुआ। और वहाँ पर कानपुर में भी कहा गया कि आप दुकानें बंद रखें, बाजार बंद की घोषणा की गई। और जब बाजार बंद नहीं हुआ तो यहाँ पर जो प्रतिक्रिया हुई, प्रतिक्रिया के चलते वहाँ पर पत्थरबाजी की गई। पत्थरबाजी भी कैसी की गई, जो कि आपने देखा है, कई तरह की रिपोर्ट में आपने देखा है, लगातार वहाँ पर ठेलों पर गुम्बे लाए गए थे, ईंटें पत्थर लाए गए थे, छतों पर रखे गए थे। एक पूर्व नियोजित व्यवस्था थी।
कि एक जुमे के नमाज के बाद एक पटकथा रची गई, उसके बाद इस तरह से वहां पर हुआ जो कि हमारे देश के लिए गलत है। भाई, आप देश के नागरिक हैं और देश के नागरिक होने के नाते अगर आप देश की संपत्ति को नुकसान पहुंचाते हैं, अगर आप देश की सड़कों को नुकसान पहुंचाते हैं, अगर आप देश के व्यापार को नुकसान पहुंचाते हैं, तो देश भी तो आपका है। आप ये भी तो देखिए, आप पत्थरबाजी कर रहे हैं तो किस पर कर रहे हैं? आप भारत के नागरिक हैं और भारत के नागरिक होने के नाते आपको अपने देश का नुकसान करने से क्या लाभ? अगर कुछ जलाते हैं, पत्थरबाजी करते, किसी नुकसान पहुंचाते हैं, तो वो भी तो आपके देश की जनता ही तो है, वही तो पुलिस प्रशासन है जो आपकी रक्षा के लिए हमेशा खड़ा रहता है। वो आप उस पर अगर ईंटें गुम्मा और पथराव करेंगे और कोई चोटिल होगा, लहूलुहान होगा, तो इसकी जिम्मेदारी भी तो आपकी है। और फिर अब ऐसे लोगों से कार्रवाई होती है तो इसमें तमाम लोगों को दिक्कत हो रही है कि एक एक तरफा कार्रवाई, कोई एक तरफा कार्रवाई नहीं हो रही है। भाई, जो जिस इंसान ने जो किया, अगर नुपुर शर्मा ने खराब काम किया, निष्कासन हुआ, अगर आने वाले समय में उनके खिलाफ कई जगह रिपोर्ट भी हुई है, कोर्ट फैसला करता है, क्या फैसला करता है वो एक कानून का दायरा रहेगा और उनको सजा मिलेगी, क्या मिलेगी वो आने वाले समय बताएगा। पर यहाँ पर आपकी प्रतिक्रिया भी यहाँ पर कोर्ट के दायरे में, कानून के दायरे में होनी चाहिए। आपका विरोध, उपद्रव आपकी द्वारा मारे गए ईंटे गुम्मे ये भी दिखाते हैं कि आपने भी कानून को तोड़ा है और जो अब कार्रवाई हो रही है वो कानून के दायरे में भी हो रही है। पोस्टर लगाए जा रहे हैं, गिरफ्तार किया जा रहा है और आपके संबंधों को कोई खंगाला जा रहा है कि ये पटकथा कहाँ से रची गई। हालांकि कानपुर मुद्दा आने वाले समय में जांच के माध्यम से स्पष्ट हो पाएगा कि यहाँ पर क्या व्यवस्था थी, क्या कारण थे कि पूरे देश को छोड़ के केवल कानपुर में ही नुपुर शर्मा के बयान को दिखाया गया, जबकि नुपुर शर्मा नेशनल चैनल पर बैठी हुई थी और इस तरह के बयान अगर आए थे तो पूरा उसका जो असर होता है वो व्यापक होना चाहिए था। पर यहाँ पर अलग अलग राय है और यहाँ तक कि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने एक, एक लेटर जारी किया है। उनका कहना यह है कि इस तरह टिप्पणी नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल सही बात है, इस तरह टिप्पणी नहीं होनी चाहिए। किसी भी धार्मिक गुरु देवता पर इस तरह की टिप्पणी असहनीय है और सामाजिक सौहार्द को नुकसान पहुंचाती है। पर साथ ही साथ ये भी बोलना कि उपद्रव जायज है, ये बात भी गलत है। उपद्रव जायज कैसे है? उपद्रव चाहे हिंदू करे चाहे मुस्लिम करे, उपद्रव नाजायज ही होता है। अपनी बात को बताना यह आपका अधिकार है। आपके साथ अगर कोई गलत हुआ है, धार्मिक टिप्पणी हुई है, उसका आप प्रदर्शन कर सकते हैं। पर ईंटें गुम्मे चलाना, एक सुनिश्चित योजना के तहत हमला करना, फेंकना और लोगों को लहूलुहान करना, ये उपद्रव की श्रेणी में आता है, हिंसा की श्रेणी में आता है। और इसके लिए आपको कानून के दायरे में जो भी कार्रवाई होगी उसको आपको बर्दाश्त करना होगा और कार्रवाई होती रहेगी, क्योंकि आप उस चीज़ को जायज, उपद्रव को जायज नहीं बता सकते हैं। हाँ, आप अपने प्रदर्शन को बता सकते हैं कि हाँ भाई उन्होंने गलत टिप्पणी की, और आप सरकार से मांग कर सकते हैं कि भाई आप आपने इस तरह टिप्पणी करने वाले के खिलाफ क्या कार्रवाई की, वो आने वाले समय में क्या कार्रवाई करेंगे। इस तरह आप प्रश्न कर सकते हैं, मांग कर सकते हैं, ज्ञापन दे सकते हैं, चर्चा कर सकते हैं। सरकार से आप भारत के नागरिक होने के नाते एक आपकी मौलिक अधिकार है, आप उनसे बोल सकते हैं, पर आपका मौलिक अधिकार साथ साथ ये भी है कि आप अपने देश की संपत्ति को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। आपका मौलिक अधिकार ये भी है कि आप अपने देश की गरिमा को बनाए रखेंगे। आपका मौलिक अधिकार ये भी है कि अगर देश की शान में कोई गुस्ताखी होगी तो और देश की शान कम होगी तो ये आपकी भी शान भी कम होगी। तो अगर देश आपका है तो देश की गरिमा को बनाए रखना, देश की आन बान शान को बनाए रखना, ये भी आपका मौलिक अधिकार है और ये आपकी संवैधानिक अधिकार भी है। अगर धार्मिक आज़ादी संवैधानिक अधिकार है तो आपकी देश के प्रति आपका कर्तव्य भी संवैधानिक और मौलिक अधिकार है और इस मौलिक अधिकार के तहत आपको उपद्रव को जायज नहीं बोला जा सकता है। किसी की धार्मिक भावना आहत हुई है, मैं नुपुर शर्मा की अपने कार्यक्रम माध्यम से भर्त्सना करता हूं कि उन्होंने अगर टिप्पणी की है, गलत की है, और इस टिप्पणी का निष्कासन तो हुआ हुआ है, आने वाले समय में क्या सजा मिलती है वो वक्त बताएगा, और इस तरह की टिप्पणी आने वाले समय में नहीं होनी चाहिए। मैं अपने कार्यक्रम के माध्यम से तमाम लोगों से गुजारिश करता हूं कि इस तरह की टिप्पणी ना करें, धार्मिक चर्चाओं में जाएं, डिबेट में बैठें, पर इस तरह की धार्मिक टिप्पणी किसी भी धर्म पर लेकर नहीं करनी चाहिए। ज्ञानवापी मुद्दा चल रहा है, ईदगाह जन्मभूमि, श्री कृष्ण जन्मभूमि मुद्दा चल रहा है, कुतुब मीनार, विष्णु स्तंभ जैसा मुद्दा चल रहा है, तमाम तरह के ताजमहल या तेजो महल जैसे तमाम मुद्दे चल रहे हैं। पर इन मुद्दों में हमको अपनी मर्यादा में रहना है, अपनी सीमा में रहना है, और हर मामला जब दोनों पक्ष जानते हैं कि कोर्ट के माध्यम से ही उसका निदान होता है तो हमको कोर्ट के माध्यम पे ही रहना चाहिए और इस तरह की धार्मिक टिप्पणियों से करने से कोई लाभ नहीं है। ज्ञानवापी में शिवलिंग है, फव्वारा है, वो आने वाला समय बताएगा, चीजें स्पष्ट होगी, क्योंकि केवल शिवलिंग फव्वारा नहीं है, वहां पर तमाम चीजें ऐसी पाई गई हैं जो अलग संकेत देती हैं। खैर वो जांच का विषय है और जांच के विषय से आगे वाले समय में स्पष्ट होगा। और ताजमहल, तेजो महालय, श्री कृष्ण जन्मभूमि, ईदगाह और कुतुब मीनार या विष्णु स्तंभ जो भी है वो आने वाले समय में स्पष्ट होगा। सर्वे होंगे, उस पर एक व्यापक बहस होगी, बहस के बाद उसमें कोर्ट निर्णय करेंगे। इसमें हम हिंदू मुस्लिम भाइयों को आपसी सौहार्द, आपसी मेलजोल को अलग करके यहाँ पर धार्मिक टिप्पणी करने का कोई अधिकार नहीं है। हम गमन गंगा जमुना तहजीब को मांगते हैं, गंगा जमुनी तहजीब को हम फॉलो करते हैं, उसका अनुसरण करते हैं, आपसी मेलभाव करते हैं, दिवाली मनाते हैं तो ईद भी मनाते हैं। तो इस तरह के जब मामले होते हैं तो इससे हमें अलग नहीं होना है और साथ ही साथ कोशिश करनी है हमको अपने मर्यादा में रहना है और इस तरह की धार्मिक जो है टिप्पणियां से बच के रहना है। जनता को भी ध्यान रखना पड़ेगा, साथ ही साथ सरकार से भी मेरी उम्मीद है कि कुछ ऐसे कदम उठाएं जिससे आने वाले समय में इस तरह की धार्मिक टिप्पणियां ना हो पाए।
और साथ ही साथ जो उपद्रव होते हैं, ये उपद्रव को केवल और केवल नाजायज कहलाए जाएंगे, क्योंकि देश आपका है, आप देश के नागरिक हैं और देश की संपत्ति को नुकसान पहुंचाते हैं तो ये नुकसान आपका भी है। उपद्रव कभी भी जायज़ नहीं होता है। अगर आपकी कोई मांग है तो संवैधानिक तरीके से उस मांग को रख सकते हैं, कार्रवाई होगी, क्योंकि देश में संविधान सबसे ऊपर है, कानून सबसे ऊपर है। और जब जब हमने देखा है तमाम ऐसे मामले हैं जिसमें कानून ने सबसे अच्छा फैसला करते हुए एक नज़ीर पेश की है कि कानून सबसे ऊपर है और कानून ही सर्वप्रथम है। तो हमको कानून पर भरोसा करना है और अपने तमाम जो मन की भावनाओं को सीमा के अंदर रखना है, मर्यादा में रखना है। और कोई भी, चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, सभी भाइयों से मेरा अनुरोध है कि इस तरह धार्मिक टिप्पणियों के मामले से बचें। और साथ ही साथ अगर कोई टिप्पणी होती है तो इसके खिलाफ आप कोर्ट में जाएं और अलग-अलग माध्यमों से आप जनता की आवाज़ बन के और उम्मीद करें कि सरकार कदम उठाएगी और कार्रवाई होगी, कि कार्रवाई जरूर होगी, क्योंकि सर, देश सबका है, चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, सबका देश है, सारी जातियों का देश है, सारी धर्मों का देश है, धर्मनिरपेक्ष हमारा देश है। और वो देश जो विश्व गुरु बनने की तरफ अग्रसर है, उसकी आन बान शान में अगर कोई कमी होगी तो निश्चित रूप से इसका खामियाजा भी आपको भुगतना होगा। तो यहाँ पर धार्मिक टिप्पणियां ना करें, आपसी मेलजोल बना रखें, गंगा जमुनी तहजीब जो हमारी परंपरा रही है उसको मान के चलें। भारतीय संस्कृति, भारतीय परंपरा ही हमारी धरोहर है और आपसी सौहार्द ही हमारा आधार है। तो आज की चर्चा में इतना ही, मुझे दी अनुमति, नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
आपका पसंदीदा न्यूज चैनल।